भारत में IPS IPS यानी Indianpoliceservice, भारत की सबसे सम्मानित नौकरियों में से एक नौकरी है IPS की। IPS बनने का सपना लाखों लोगों का होता है, पर कुछ चुनिंदा लोग ही IPS बन पाते हैं। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमारे देश में IPS को कितनी सैलरी मिलती है, क्या सुविधाएँ मिलती है और एक IPS जब अपने पद से रिटायर हो जाते हैं तो इन्हें पेंशन के रूप में कितनी राशि मिलती है। तो दोस्तों, देर न करते हुए आइए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। IPS फुल फॉर्म होता है Indianpoliceservice. आइए जानते हैं कि IPS किस प्रकार से बना जा सकता है। तो IPS बनने के लिए व्यक्ति को यूपीएससी का एग्ज़ाम क्लियर करना होता है। यूपीएससी यानी यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, यह भारत का सबसे कठिन एग्ज़ाम होता है। इस एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए व्यक्ति के पास एक डिग्री होना चाहिए। किसी भी यूनिवर्सिटी से अगर आपके पास डिग्री है तो आप यूपीएससी का एग्ज़ाम फॉर्म भर सकते हैं और एग्ज़ाम क्लियर करके आप IPS बन सकते हैं। आइए जानते हैं कि IPS बनने के बाद व्यक्ति को कितनी सैलरी मिलती है। तो दोस्तों, IPS बनने के बाद इनकी सैलरी इनके एक्सपीरियंस के हिसाब से बढ़ती है। स्टार्टिंग में सैलरी होती है छप्पन हज़ार एक सौ रुपये। एक्सपीरियंस बढ़ते बढ़ते जब इनकी पोस्ट ऊपर तक पहुंच जाती है तो इनकी सैलरी हो जाती है दो लाख पच्चीस हज़ार रुपये। आइए जानते हैं कि किस प्रकार से इनका प्रमोशन होता है और कैटेगरी वाइज सैलरी में कितना इंक्रीमेंट देखने को मिलता है। जब एक IPS डिस्ट्रिक्ट लेवल पर अपॉइंट होता है तो इन्हें पोस्ट मिलती है डीएसपी की। डीएसपी यानी डिप्टी Superitendentofpolice. इस लेवल पर इनकी सैलरी होती है छप्पन हज़ार एक सौ रुपये मंथली। इसके बाद जब इनका प्रमोशन होता है तो ये बन जाते हैं एडिशनल Superitendentofpolice, यानी कि इनको कुछ एडिशनल भार मिल जाता है। तब इनकी सैलरी हो जाती है sixty seven thousand seven hundred rupees. इसके बाद जब प्रमोशन होता है तो ये बन जाते हैं Sp. Sp यानी Superitendentofpolice, जो कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पर पुलिस विभाग में सबसे हाईएस्ट पोस्ट होता है Sp का। इस लेवल पर आते आते इनकी सैलरी हो जाती है अठहत्तर हज़ार आठ सौ रुपये। इसके बाद जब प्रमोशन होता है तो ये बन जाते हैं एसएसपी। एसएसपी यानी सीनियर Superitendentofpolice. इसके बाद इनकी सैलरी हो जाती है एक लाख अठारह हज़ार रुपये पर मंथ। इसके बाद जो है इनका जब प्रमोशन होता है तो ये बन जाते हैं डीआईजीपी यानी कि Deputy inspector general of police, तब इनकी सैलरी हो जाती है एक लाख इकतीस हज़ार एक सौ रुपये मंथली। इसके बाद जब प्रमोशन होता है तो ये बन जाते हैं इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस। इस लेवल पर इनकी सैलरी हो जाती है एक लाख चौवालीस हज़ार दो सौ रुपये। इसके बाद जब प्रमोशन होता है तो ये बन जाते हैं अपना ए डी जी पी, यानी कि additional director general of police. इस लेवल पर इनकी सैलरी होती है दो लाख पाँच हज़ार चार सौ रुपये। इसके बाद लास्ट जो प्रमोशन होता है तब ये बन जाते हैं अपना डी जी पी, यानी कि डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस, या पुलिस विभाग में सबसे हाईएस्ट पोस्ट होता है। जो डीजीपी होते हैं ये डायरेक्टली रिपोर्ट करते हैं चीफ मिनिस्टर को, तब इनकी सैलरी हो जाती है दो लाख पच्चीस हज़ार रुपये मंथली। तो दोस्तों इस प्रकार से जो है एक्सपीरियंस के हिसाब से एक IPS ऑफिसर की सैलरी होती है। आइए जानते हैं कि एक IPS ऑफिसर को सैलरी के अलावा क्या-क्या सुविधाएं मिलती है। तो एक IPS ऑफिसर को सैलरी के अलावा गाड़ी की सुविधा मिलती है, यानी कि उनको ज़िले में कहीं भी सफ़र करना है तो वह अपनी ही गाड़ी से जाते हैं। इसके अलावा सुरक्षा गार्ड प्रदान किए जाते हैं। इसके अलावा सरकार की तरफ से इनको एक बंगला मिलता है, ड्राइवर मिलता है, हेल्पर मिलता है। इसके अलावा खाना बनाने के लिए कुक होता है, माली होता है। इसके अलावा जो है इनको मेडिकल की सुविधा लाइफ टाइम फ्री मिलती है, टेलीफोन की सुविधा मिलती है, बिजली पानी की सुविधा मिलती है। इस प्रकार की सुविधाएँ एक IPS को फ्री मिलती है। तो दोस्तों इस प्रकार की सुविधाएँ जो हैं IPS को मिलती है। आइए बात करते हैं कि IPS का क्या-क्या काम होता है। तो दोस्तों IPS के काफ़ी ज़्यादा काम होते हैं। IPS जो है लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करता है। डिस्ट्रिक्ट लेवल पर पुलिस से संबंधित जितनी भी प्रॉब्लम होती है तो वह जो है क्लियर करने का काम IPS का होता है। इसके अलावा IPS जो है अपराधों को रोकना, दुर्घटनाओं को रोकना, इसके अलावा अपराधों की जांच करना, राजनीतिक या धार्मिक कार्यों के लिए अप्रूवल प्रदान करने का काम एक IPS ऑफिसर का ही होता है। तो इस प्रकार का काम जो है एक IPS ऑफिसर करते हैं। आइए जानते हैं कि IPS ऑफिसर जब अपने पद से रिटायर हो जाते हैं तो इन्हें पेंशन के रूप में कितनी राशि मिलती है। तो दोस्तों अच्छी खासी राशि जो है इनको पेंशन के रूप में मिलती है, जो कि अपना पचास हज़ार रुपये से अधिक की राशि होती है। तो इस प्रकार की सुविधाएं एक IPS ऑफिसर को हमारे देश में मिलती है। तो दोस्तों IPS ऑफिसर के बारे में आप लोग क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। और वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक और एक शेयर ज़रूर करें। Thank you friend, thanks for watching.